हेलो एवरीवन, कुछ टॉपिक्स रह गए थे share capital में, हालांकि जो कि डीमैट से रिलेटेड था, उस पार्ट को मैं आज कवर कर लेता हूँ। बाकी सारी चीज़ें जो हमने पढ़ी थी वो चीज़ें ओके हो चुकी थी। आ जाते हैं सर, ये रहा, ये सारे टॉपिक्स रह गए थे, कुछ ये रह गया था। Time limit for delivering share certificate important है, जैसे कि पेपर में इस बार आया नहीं इससे पहले, तो फिर इन, इस, मतलब अभी जो पेपर ऑनर्स में नहीं आया तो इंपॉर्टेंट है। Time limit delivering share certificate मतलब कब तक कंपनी को शेयर सर्टिफिकेट दे देना चाहिए अपने शेयर होल्डर को, ठीक है। तो कहता है सेक्शन 56 सबसेक्शन 4 कंपनीज एक्ट 13 में, unless prohibited by the law, मतलब कोई ऐसा कोर्ट ने कोई ऑब्लिगेशन ना किया हो, नॉर्मली कब तक हो जाना चाहिए? Within a period 2 month. Sir 2 महीने में अगर आपने किसी कंपनी में अप्लाई किया है तो आपको 2 महीने के अंदर शेयर सर्टिफिकेट मिल जाना चाहिए। कब? Incorporation of in case of subscriber to memorandum of association. जब बना था कंपनी उससे 2 महीने में हर किसी को शेयर सर्टिफिकेट अलॉटमेंट हो जाना चाहिए proper. Within a period 2 month from the date of allotment of in case of allotment of shares, सही है, अलॉटमेंट आपने जिस दिन बिना आ, मतलब डायरेक्ट खरीदा तब भी 2 महीने, यानी अल्टीमेटली 2 महीने। Within a period of 1 month, एक महीने में आपको मिल जाना चाहिए from the date of receipt of the company आपका इंस्ट्रूमेंट ऑफ द ट्रांसफर। अगर कोई बंदा शेयर बेच रहा है, जैसे एक तो हो गया आपने, आ, शेयर डायरेक्टली कंपनी से खरीदा है जैसे आईपीओ के थ्रू, तो आपको 2 महीने में मिल जाना चाहिए। अगर आपने अपना शेयर किसी और व्यक्ति को बेचा है तो उसको 1 महीने के अंदर सारा रजिस्टर्ड ऑफ मेंबर वगैरह में नाम वगैरह चढ़ जाना चाहिए। वैसे आजकल तो डीमैट से हो गया है, ऑनलाइन हो गया है, तो उस केस के अंदर ना हमारा वो तो इंस्टेंट टी प्लस टू दो दिन में ही हो जाता है, लेकिन फिजिकली की बात कर रहे हैं। Document in case of shares transfer within a period 1 month date of intimation of transmission. Transmission के केस में, यानी मैंने बताया था ट्रांसमिशन क्या होता है, जब किसी जो शेयर होल्डर था उसकी डेथ हो जाती है तो उसके फैमिली मेंबर को ऑटोमेटिकली मिलता है, तो दैट इज ट्रांसमिशन। उस केस में भी 1 महीने, तो 2 महीने और 1 महीने आपको इसका याद रखना है, ठीक है ना। पेनल्टी आपका डुप्लीकेट कॉपी, पेनल्टी की बात करते हैं तो पेनल्टी पढ़ लीजिएगा। कहता है in case of default the company and every officer of the company responsible for the defaulting liable penalty कितने का सर? 50,000 रुपए का फाइन लगेगा। और डुप्लीकेट कॉपी कहता है कि a share certificate may be renewed और डुप्लीकेट सर्टिफिकेट इशू सच सर्टिफिकेट, कहता है डुप्लीकेट सर्टिफिकेट मिल जाता है, जैसे आपका खो गया, क्योंकि ये पेपर फॉर्म में फिजिकल खो गया तो आप डुप्लीकेट सर्टिफिकेट ले सकते हो। Is provided have been the loss और डिस्ट्रॉयड, या आपका खो गया या फिर जल गया, डिस्ट्रॉयड हो गया, हैविंग बीन डिफेक्टेड, या तो फिर मान लेते हैं कि वो डिफेक्ट हो गया किसी वजह से, आपका मल्टी जो है मस्टलेट और टॉन या फट जाए आपका, सरेंडर कर दो कंपनी को, तो इस केस में भी आपको डुप्लीकेट कॉपी दिया जाएगा। ये है कि कब कब आपको डुप्लीकेट हो जाए, डिस्ट्रॉयड हो जाए, खो जाए, फट जाए, इन सब चीजों की वजह से दिया जाएगा। ठीक है सर, पेनल्टी पचास हजार रुपए का है। Penalty and duplicate copy again आ गया है। आगे देखते हैं sir, legal effect of the share certificate, क्या क्या लीगल है। स्टेप, ये ना बहुत इंपॉर्टेंट है, estoppel as title. Estoppel as title का मतलब है भैया तुम्हारे नाम पे शेयर है तो कोई फोर्ज करके आपके शेयर नहीं ले सकता। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकता है। इसके अंदर आया नहीं था, किसके अंदर सर, ऑनर्स के अंदर, तो आपके पेपर में आ सकता है, ध्यान रखिएगा। क्या कहता है, a share certificate is a prima facie evidence, मतलब एक ऐसा एविडेंस है, प्रूफ है that title of the member of the share, कि आप इस कंपनी के मालिक हो, ये एविडेंस रहता है। Therefore stops the company for the denying the title person of the share. Company ऐसा नहीं कह सकती कि आपका नाम चढ़ा हुआ तो क्या करें, आपका है ही नहीं शेयर, मतलब ये मानना पड़ेगा। Whom name mention in there, जिसका भी नाम होगा उसको मानना पड़ेगा। In other words it is the declaration by the company that whole words of person is whose name certificate is made out and whom it is given the shareholder of the company. इसमें केस आया था डेक्सोन वसे, और वैसे केस लॉ बस सिर्फ एक ही आया आप में। आप जो जुडिशियल पर्सन के केस लॉ जरूर देख लीजिएगा, जैसे कि डेलमार्क का है, गिफन मोटर का है, वो देख लीजिएगा। केस लॉ मैंने नहीं कराया है, लेकिन आप देख लीजिएगा, आपको कहीं भी सर्च करने से, लाइक आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे तब भी मिल जाएगा, या गूगल करेंगे, या आपके नोटबुक वगैरह में, मतलब टेन ईयर में मिल जाएगा। फैक्ट क्या कहता था इस केस का, डेक्सोन था, apply 300 share in a company में किया था उन्होंने एंड पेड देम, और पैसे भी दे दिए। Check in the company who owned no share in the company, और चेक किया तो उसके पास शेयर ही नहीं था। Executed the transfer of 300 share in favour of आपका पेनल्टी, किसी और के नाम पे ट्रांसफर कर दिया गया था penalty. The company register the transfer issue new certificate penalty without the require check certificate to be procedure. उसने क्या करा भैया कि शेयर्स ना किसी और को दे दिया था, जिस बंदे को मिलना था उसको दिया ही नहीं, तो यहाँ पे गलती कर दी थी कंपनी ने। It was held that the company was estoppel for denying the validity of certificate in favour of the penalty. अब जिसके नाम पे था तो कंपनी ने बोला कि भैया ये तो गलती से चला गया, ये नहीं होगा। तो शेयर सर्टिफिकेट बोलता है प्राइमा फेसिया एविडेंस है, इसको मना नहीं कर सकता, कंपनी को उसके बीच में जो भी सुलह कराना है वो कराना पड़ सकता है यहाँ पे, ठीक है। Legal effect of the share certificate, क्या क्या लीगल, लीगल इफेक्ट है, एक हमारे यहाँ पे ये भी केस स्टडी है जो कि आप पढ़ लेंगे। और estoppel as to payment, further if certificate state that the share are fully paid up, अगर है तो कंपनी शैल बी स्टॉप्ड, और उसे स्टॉप कर देगा as against the bonafide purchase of share value align आपका Allying that they are not fully paid up. मतलब इस दोनों पॉइंट में पता है क्या कहा गया है कि आप शेयर्स जब खरीदेंगे तो आपका पूरा अधिकार है और आपका शेयर्स माना जाएगा। कंपनी उन चीज़ों में स्टॉपल का मतलब है रोक नहीं सकती, फॉर्ज होगा तो कंपनी को उसमें देखना पड़ेगा। मान लो आपने भी शेयर्स ले लिए और एक व्यक्ति ने और भी अप्लाई कर दिया सेम शेयर और पैसे दोनों ने दे दिए, तो किसको मिलेगा नहीं मिलेगा, तो उस पर एक डिसीजन के ऊपर है, एक केस लॉ है जो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप पढ़ लेंगे, ठीक है। सर डिपॉजिटरी और बैंक, इसको समझ लेते हैं। डिपॉजिटरी और बैंक होता क्या है, ये क्वेश्चन आ सकता है। डिपॉजिटरी क्या होता है और बैंक, बेसिक सी चीजें समझिएगा। हम जब शेयर्स को खरीदते हैं ना, तो शेयर्स को आज के टाइम पे इलेक्ट्रॉनिक मोड में भी रखा जाता है। मेरे हिसाब से इतने टाइम में आप सभी को शेयर बाजार की थोड़ी ना थोड़ी नॉलेज हो चुकी होगी कि इतने एडवर्टीजमेंट, इतना प्रमोशन होता है कि भैया ये शेयर लो, ये डबल हो जाएगा, मैंने शेयर, अब तो यूट्यूब पे भी देखता हूँ कि कुछ लोग बोलते हैं कि मैंने शेयर मार्केट से इतने कमाए, तो कहीं ना कहीं आप वीडियो देख रहे होगे। मान लेते हैं कि मैंने एक XYZ लिमिटेड कंपनी का एक शेयर्स लिया, तो ये शेयर्स दो तरीके से हो सकते हैं हमारे पास, या तो हो सकता है फिजिकल फॉर्म या फिर हो सकता है इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म। फिजिकल फॉर्म का मतलब जैसे रुपए को समझो, आपके पास नोट है ना, तो दो तरीके से हो सकते हैं। अगर आपके पास पैसे हैं, मेरे पास तो जैसे मेरे पास मान लो पैसे पड़े हुए हैं, तो ये जो पैसा है ये पैसा है मेरे पास फिजिकल फॉर्म में, और जो बैंक में मेरे दस रुपए है ना वो है इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, ठीक है, क्लियर। तो ये फर्क होगा। तो फिजिकल फॉर्म में जो आपके हाथ में शेयर सर्टिफिकेट होगा, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में जो आपके हाथ में नहीं होगा वो पता है डिपॉजिटरी के पास होगा, जिसे हम डीमैट अकाउंट भी बोलते हैं। तो सर शेयर्स को रखने के लिए ये बनाया जाता है डिपॉजिटरी, और ये पैसा रखने के लिए बनाया जाता है बैंक। बैंक में क्या रखा जाता है, करेंसी रखा जाता है, दैट इज पैसा, ठीक है। तो ये फर्क रहता है दोनों के अंदर। तो जो भी शेयर्स आपके होते हैं ना, वो सारे के सारे शेयर्स या तो फिजिकल फॉर्म में होंगे आपके पास, मेरे पास सारा कैश पड़ा होगा घर में, या बैंक में होगा। जो बैंक में पड़ा होगा उसे इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में कैश बोलूंगा। सेम यहाँ पे अगर आपके सारे के सारे शेयर्स पड़े हुए हैं इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, दैट इज डिपॉजिटरी। इसको दो कंपनी एनएसडीएल और सीएसडीएल दोनों मिलके इनको चलाती है, और एक गवर्नमेंट कंपनी है ये जो कि सारे के सारे डॉक्यूमेंट वो सारी चीजें करती है और उस पर सेबी प्रॉपर निगरानी करता है। तो देखिए सर क्या कहता है, सेफ कीपिंग सिक्योरिटीज, और ये मनी, यहाँ पैसा रखा, यहाँ शेयर्स रखे जाएंगे, यहाँ मनी रखा जाएगा। Hold security account, hold fund account, यहाँ पैसा रखा जाएगा। ट्रांसफर सिक्योरिटी बिटवीन अकाउंट, यहाँ पे transfer between the account fund करा जाएगा। ट्रांसफर विदाउट हैंडलिंग फिजिकल सिक्योरिटी, यहाँ पे transfer without handling physical cash, cash के यहाँ पे शेयर्स मतलब के कैरी करके शेयर्स लेके जाएंगे वो नहीं होगा, यहाँ पे इस तरीके से हुआ, ठीक है ना। तो ये चीजें हैं इंपॉर्टेंट। डिपॉजिटरी क्या होता है एक बार ये देख लो, क्योंकि पहले ही मैंने थोड़ा सा आइडिया दे दिया। Features of depository system, demat बोलते हैं, डिपॉजिटरी सिस्टम, डीमैट भी बोला जाता है इसको, ठीक है ना। कहता है यहाँ पे सिक्योरिटी डीमेट, डीमटेरियलाइजेशन, एक होता है डीमटेरियलाइजेशन। तो डीमटेरियलाइजेशन क्या होता है, मेरे पास मान लो शेयर्स है, ये मान लेते हैं शेयर्स है, ये मेरे पास क्या है, शेयर्स है। अब इस शेयर्स को मैं क्या करूंगा, इस शेयर्स को मैं आ, चाहता हूं इलेक्ट्रॉनिक मोड में कर दूं, तो ये शेयर्स मैं दे दूंगा कंपनी को और ये शेयर्स मेरे इलेक्ट्रॉनिक मोड में आ जाएगा, तो इसे बोलते हैं डीमटेरियलाइजेशन, ठीक है ना। तो जैसे पैसे को जमा कर देते हो तो बैंक में पैसा चला जाता है, तो सिक्योरिटी डीमटेरियलाइजेशन का इसका काम है। इसके बाद आपका फंगिलिटी, पार्टीज इन्वॉल्व, कौन कौन पार्टी इन्वॉल्व होता है इसके अंदर, इस केस के अंदर, तो कहता है डिपॉजिटरी होगा, डिपॉजिटरी पेनल्टी जिसने दिया है, डीपी अकाउंट खुलता है, बेनिफिशियल ऑनर होगा, इशूअर होगा, तो ये सभी इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं एक डीमेट के प्रोसेस में। सबसे पहले डिपॉजिटरी जो शेयर्स को रखेगा, जैसे बैंक में समझो पैसा रखने के लिए, बैंक में पैसा रखेंगे तो कौन कौन इन्वॉल्व होगा, मैं होऊंगा, बैंकर होगा और पैसा होगा, तीन चीजें होगी तभी तो हो सकता है। उसके साथ कैशियर वगैरह भी होगा जिसे मैंने बैंकर बोल दिया। यहाँ डिपॉजिटरी होगा जहां शेयर रहेंगे, पेनल्टी जिसके शेयर्स है, बेनिफिशियल ओनर जिसके नाम पे जाएगा उसका भी होना जरूरी है, और इशूअर जो कंपनी शेयर्स को ट्रांसफर करेगी यानी कंपनी रहेगा, ठीक है, ये रहेगा। Free transferability of the share, यहाँ पे फ्री में ट्रांसफर हो सकता है, कोई इसमें पैसा नहीं लगता, नो स्टैम्प ड्यूटी है, नो रिस्क, रिस्क भी नहीं है। तो ये इसके कुछ फीचर्स हैं जिसके आगे ना डिटेल में लिखा हुआ है, जो कि आप पढ़ेंगे इसको कि भैया फ्री में ट्रांसफर हो जाता है, रिस्क भी नहीं है, डीमटेरियलाइज हो जाता है, इतने पार्टी इन्वॉल्व रहते हैं इसके अंदर, ठीक है। डिफरेंस डीमटेरियलाइजेशन और रीमटेरियलाइजेशन, सर ये भी एक ना रीमटेरियलाइजेशन क्या होता है, देखो डीमटेरियलाइजेशन मैंने क्या बताया, हम अपने शेयर्स को शेयर्स में कन्वर्ट करने के, फिजिकल शेयर्स को, इस शेयर्स को मैं इलेक्ट्रॉनिक मोड में कन्वर्ट कर दूंगा तो क्या हो जाएगा सर, डीमटेरियलाइजेशन। अब मेरे को लगता है यार वो शेयर मैंने कर दिए हैं तो मैं बेच दूंगा, लालच आएगा, फिर मैं इसको बोलूंगा भैया मेरे जितने भी शेयर है उसके मेरे को सर्टिफिकेट दे दे, तो ये हो जाता है रीमटेरियलाइजेशन, ठीक है ना। तो क्या कहता है डीमटेरियलाइजेशन और क्या है एक रीमटेरियलाइजेशन। देखिए डेफिनेशन क्या कहता है, it is a process conversion physical security into electronic और it is a process conversion आपका secure electronic from the physical, मतलब सेम सी बात है भैया, बैंक से पैसे निकाल लेना रीमटेरियलाइजेशन और बैंक में पैसा जमा कर देना dematerialisation. Conversion the physical security certificate convert और यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कन्वर्ट होता है हमारा फिजिकल में। Sequence first security dematerialisation, primary principal function depository, Already dematerialisation, सो रीमटेरियलाइजेशन के लिए हमें कंपनी के पास जाना पड़ेगा। Use of form, this is required dematerialisation form, और इस केस में रीमटेरियलाइजेशन फॉर्म। तो कुछ एक पॉइंट था इसमें से पूछा जा सकता है। तो ये कुछ एक पॉइंट्स ना हमारे इस चैप्टर्स में रह गए थे जिसके ऊपर हमने डिस्कस कर लिया है। अगेन मैं कहूंगा कि सारे पॉइंट्स इसमें हमने 100% कवरेज किया है, सारा का सारा कवर किया, तो उसको आप बस ध्यान में रखिएगा और अच्छे से पेपर करके आइएगा। होपफुली आपका पेपर बहुत अच्छा जाए और आप प्रैक्टिस हाथ से लिख के करेंगे ना तो देखिएगा पेपर आपका डेफिनेटली अच्छा जाएगा। थैंक यू सो मच। मिलते हैं हम इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो के अंदर और नेक्स्ट पार्ट हम करेंगे।